नमस्कार आप सभी का फिल्मी बिर्टान पर स्वागत है। शबाना आजमी, इसमिता पाटिल इत्यादी, अनेको अभिनित्रियों ने अपनी आवाज का जादू बिखिर चुकी है। वर्स 1950 में आई फिल्म हमारी बेटी से सिनेमा जगत में कदम रखने वाली नूतन जी ने अपने करियर में 70 से अधिक फिल्मों में काम किया है। और लगातार पांच साल तक सर्वस्रिष्ट अभिनित्री का फिल्म फियर खिताब जितने का रिकॉर्ड अपने नाम किया है। आप लोगों को यह जान कर हैरानी होगी कि नूतन जी एक बेहतरी नभिनित्री तो थी ही। साथ ही साथ एक शांदार निर्तक और एक कुछ चस्तर की गाईका भी थी। उन्होंने संगित सीखा भी था। नूतन जी वैसे तो कई गित गाई हैं परंतु आज हम जिस गित को प्रस्तूत करेंगे वह वर सुनी सब सत्तर में परदासित फिल्म यादगार का है एस राम सर्मा के द्वारा निर्मित और निर्देशित यादगार में मनोश कुमार, नूतन, प्राण, प्रेम चोपडा, मदन पूरी, कामनी कौसल इत्यादी ने अपने अभिने का जलवा विखिरा था। फिल्म में कुल पांच गित थे जिन्हें लिखा था इंदीवर और वर्मा मलिक ने तथा संगीत बद्ध कल्यार जी आनन जी ने किया था। प्रेम, महंद्र कपूर, लता मंगेसकर, आश्चा भोसले, मनहर उधास और नूतन ने गाया था। वर्मा मलिक का लिखा एक गित जिसके बोल थे, बोली सावन की रात, बड़ी पावन की रात को नूतन ने महंद्र कपूर और मनहर उधास के साथ मिल कर गाया था। क्योंकि वह पहले भी कई गितों को गाय चुकी थी, आए गित के कुछ जल्कियों का अनंद लेते हैं। वो बुली सावन की रात, बड़ी पावन है बात। वो रंग खुशियों ने पहने गुलाबी, वो हमने देखी हैं होने वली बावी। चन कूठे बरपा के घुंगरू, मचलू की है रात की पायन। दिल की धड़कन ऐसी बढ़ी हैं। बिना हवा के उड़ता चैं। देवार भागी संग संग नाच हब सावन की रात शरावी। वो हमें देखी हैं हुने मली बावी। बुली सावन की रात, वो बड़ी पावन है बात। लगों खुशी होने पहने गुलाबे। वो मैने देखी हैं हुने वाली भाव दिए। वाकई में नूतं जी ने गित को बहुत ही सुंदर गाया है। महंद्र कपूर और मनहन उधास के साथ नूतं जी ने गित को सुन कर ऐसा लगता ही नहीं है कि किसी अन प्रोफेशनल गाईका ने गाया है इसके अलवा नूतन जी ने कई सुपर हिट गितों में अपनी आवाज दे चुकी हैं जिस पर हम पहले ही विस्तार पुरुवक वीडियों बना चुके हैं जिसका लिंक हमाई बटन एंड स् कमेंट सेक्षन में जरूर बताएं कि रपया वीडियों को लाइक और शेयर करें और चैनल को सब्सक्राइब करना बिलकुल ना भूलें जै हिंद धन्नवाद